नमस्कार दोस्तों, तो Modi जी की उम्र निकलती जा रही है, वो हमारे देश के प्रधानमंत्री रह चुके हैं, अभी भी हैं हालांकि, पर इस बार जो 2024 में election होंगे उसके हिसाब से मुझे लगता है अगर उनकी हेल्थ इश्यूज़ वगैरह सब सही रहेगा तो हमारे अगले प्रधानमंत्री भी वही रहे। पर अगर if there is any chance, if there is any health issue to our honourable Prime Minister Shri Narendra Modi, then what are, uh, who are the possible persons जो कि हमारे नेक्स्ट um, देश के Prime Minister बन सकते हैं in BJP. I consider only BJP because the majority of the population of uh, Indians are supporting uh, BJP today according to the <clears throat> surveys. ठीक है, तो फिर <clears throat> कौन से हो सकते हैं? तो सबसे पहला नाम उभरता हुआ जो आ रहा है वो है yogi Adityanath। पूरे भारत की जितनी भी पब्लिक है वो yogi Adityanath को पूरी बहुमत से सपोर्ट कर रही है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये एज अ सर्वे ने बताया है जिसमें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से पूछा गया bharat में आ, कौन हमारे नेक्स्ट प्रधानमंत्री बनने के लायक है, तो उस सर्वे में ज़्यादातर लोगों ने आंसर दिया है yogi Adityanath। आफ्टर ऑल, और उसके साथ में भी कि मतलब जैसे कुछ इंडिया की स्टेट्स हैं, कुछ क्या मैक्सिमम वही चाहती हैं कि जैसे कि हमारा हिमाचल प्रदेश हो गया, यहाँ पंजाब हो गया, ये सारे लोग चाहते हैं कि yogi Adityanath वहाँ का एज अ चीफ मिनिस्टर हो, सीएम हो। पर ये हालांकि पॉसिबल नहीं है, पर फिर भी जो नेक्स्ट पॉसिबल आउटकम्स आ रहे हैं उसके हिसाब से यही डाटा इंश्योर कर, डाटा यही इंश्योर करते हैं कि हमारे नेक्स्ट जो Prime Minister होंगे उसमें श्री दामोदर दास Modi जी शायद नहीं होंगे, शायद, okay. Maximum of the chance of Amit Shah. Amit Shah जो है वो भारत के होम मिनिस्टर हैं, एज यू नो। उनके होने के भी काफ़ी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है, as he can do better things in our country. And उसके साथ साथ मुझे नहीं लगता और कोई ख़ास आउटकम्स होंगे। सो दैट मैं यही, मैं यही सोचता हूँ कि हमारे जो नेक्स्ट Prime Minister होंगे, ही शुड बी अमित शाह और yogi Adityanath, none other than of them. And if Modi ji change, and never forget that I predict this. मुझे भी पता है आप लोगों ने भी प्रेडिक्ट किया होगा। सो अगर आपने भी प्रेडिक्ट किया है तो अभी कमेंट करो एंड।